Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. आज हम लोग देखेंगे कि CTET को कैसे हम एक झलक देखते ही क्वेश्चन को क्रैक कर सकते हैं। तो क्वेश्चन को अगर चाहते हो कि एक बार देखें और आपसे बन जाए तो उसके लिए मैं लेकर आया हूं आज एक धमाकेदार वीडियो, और जिसका नाम है CTET नकारात्मक और सकारात्मक ट्रिक के माध्यम से कैसे जाने कि कौन नकारात्मक वाक्य है और कौन सकारात्मक है। तो सबसे पहले आपके लिए लेकर आया हूं नकारात्मक शब्द, जिसे देखकर आप एक ही नजर में बता देंगे कि option सही है या गलत है। तो आइए जानते हैं, नकारात्मक शब्दों से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर किसी भी सेंटेंस में लगा रहे केवल या ही या मात्र या सिर्फ या इंग्लिश में ओनली दिख जाए तो समझ जाए कि वह वाक्य हमेशा नकारात्मक होगा। रटना सख्त मनाही है, याद करना, कंठस्थ करना, ये सब option देखते ही काट दीजिएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा नहीं वाले में ये सही हो जाएगा। बच्चे को दंड नहीं देना है, सजा नहीं देना है, समस्या नहीं समझना है बच्चे को, समस्या नहीं, समाधान करता समझना है, बोझ नहीं समझना है, और बच्चे को कभी भी हतोत्साहित नहीं करना है। समझ रहे हैं ना? जैसे बच्चे अगर पढ़ रहे हैं और वह एक बार में समझाने पर नहीं समझ रहे तो उसको हतोत्साहित नहीं करना कि तुम समझने लायक ही नहीं हो, ऐसा शब्द का यूज कभी नहीं करेंगे। पुस्तक केंद्रित नहीं होना चाहिए, उसके जीवन से जुड़ा हुआ होना चाहिए, आसपास के वातावरण से जुड़ा होना चाहिए। शिक्षक केंद्रित नहीं होना चाहिए। खाली स्लेट नहीं होता है बच्चा और न कोरी पटिया होती है। लैंगिक असमानता नहीं अपनाना है आपको, क्योंकि लड़का हो या लड़की हो, छात्र हो या छात्रा हो, सभी के अंदर क्षमताएं होती है। बच्चे के विचार को प्रधानता अगर न दे तो कट जाएगा। मातृभाषा नहीं होगा, त्रुटियों को महत्व न देना, ये सब निगेटिव है। बच्चे को निष्क्रिय नहीं समझना है। रोजगार, व्यवसायिक या उच्च ग्रेड की शिक्षा नहीं प्रदान करना है। तकनीकी, आप केवल टेक्निकल वर्ड पर काम नहीं करेंगे, वैज्ञानिक शब्दावली का प्रयोग नहीं करेंगे, सीमित और व्याख्या लेक्चर मेथड का भी प्रयोग नहीं करेंगे। तो ये है आपका नकारात्मक वाक्य, जिसमें और भी वाक्य है जिसे मैं आपको बताता हूं। तो आइए देखते हैं और नकारात्मक शब्द जो आप एग्जाम में जैसे ही देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि यह वाक्य जो है आपका वह आपके उत्तर से मैच नहीं कर रहा है। जैसे बालकों को वर्गीकृत करना, बालकों को कभी भी आपको वर्गीकरण नहीं करना है, एक साथ लेकर चलना है, चाहे बच्चे किसी भी प्रकार के क्यों न क्षमता को रखता हो। तो याद रखिएगा इस सब चीज को, क्योंकि छोटी-छोटी बातें हैं और जो आपके सफलता को दिलाने में सहायक हो सकती है। बस थोड़ा-थोड़ा करके देखिए और आप बनाते चले जाइए।
तो आगे देखते हैं कुछ और शब्द को। बालक को कोरी पट्टी या सादा कागज नहीं समझना है कि जो आप लिखेगा वही लिखाएगा, ठीक है। तो इन सब चीजों को आप क्या करेंगे, ध्यान में रखेंगे। बच्चे के विचार को महत्व न देना, बच्चे को सबसे दूर रखना, ये सारे चीज आप यूज नहीं करेंगे। तो ये सारा जो आपने देखा ये था नकारात्मक, इरेज कर दे, हटाए। तो उसके बाद हम लोग अब चलते हैं सकारात्मक शब्द की ओर, पॉजिटिव वर्ड्स की ओर, और जानेंगे कि पॉजिटिव वर्ड्स कौन-कौन से होते हैं जिससे बच्चे जो होते हैं आप देखते ही अपने प्रश्न को हल करेंगे। तो कृपया इसे क्विक स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं लेकर आता हूं सकारात्मक शब्द, और ये वर्ड डेली आप क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे, क्योंकि यही आपके बाल विकास हो या हिंदी हो या संस्कृत हो, कोई भी हो, शिक्षण शास्त्र उसमें काम करेगा। क्या करें, हटा दे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं सकारात्मक शब्द को देखते हैं। तो हेडिंग डाला जाए सकारात्मक शब्द, जिसे आप इंग्लिश में पॉजिटिव वर्ड्स कहते हैं, पॉजिटिव वर्ड्स कहते हैं। नहीं तो आइए हम लोग करते हैं। सबसे पहले सकारात्मक में जहां मिले सम्मान वही होगा सकारात्मक। बच्चे को क्या करना है, प्रोत्साहित करना है, करके सीखना पर जोर देना है, करके सीखना। उसके बाद हस्तपरक अनुभव को जोर देना है। हस्तपरक का मतलब होता है जो हाथों से किया जाए, बच्चा जिसमें सक्रिय हो। नहीं। उसके बाद बालक की जिज्ञासा जागृत करना है। क्या करना है, बालकों की जिज्ञासा को जागृत करना है। नहीं, आपका जो पढ़ाई होना चाहिए कैसा होना चाहिए, बाल केंद्रित होना चाहिए, शिक्षक केंद्रित नहीं होना चाहिए। और विषय जो आपका हो, विषय को बालक के किससे जुड़ा होना चाहिए? वास्तविक या दैनिक जीवन से जोड़ना, दैनिक जीवन से जोड़ना। देखिए, जो भी option में आपका वास्तविक जीवन से जुड़े, दैनिक जीवन से जुड़े, या बच्चा उसमें क्या हो, सक्रिय हो, और समावेशी अवधारणा जिसमें बच्चा सबको शामिल किया जाए, अलग नहीं करना है, सबको एक साथ लेके चलना है, समावेशी अवधारणा। और प्लस माहौल जो होना चाहिए लोकतांत्रिक, यानी सबको सम्मान, सबके विचारों को महत्व, ऐसा नहीं कि आप ही फैसला ले ले एक तरफा। प्रजातांत्रिक वातावरण हो, प्रजातांत्रिक वातावरण दीजिएगा। उसके बाद विभिन्न संदर्भों, विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रयोग, भाषा का प्रयोग, बालक के विचार, बालक के विचार और मातृभाषा त्रुटियों को, त्रुटियों को महत्व देना चाहिए। तो बस इन चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा कि बालक के विचार या मातृभाषा या त्रुटियों को महत्व देने वाला होना चाहिए। तो ये सकारात्मक जो वाक्य होते हैं आपको बनाती है, आसान करती है एग्जाम को, नहीं। प्लस सर्वांगीण विकास की बात करना है। बच्चे का छह जो आयाम होते हैं उन छह आयाम का भी बात करना है, चाहे वह शारीरिक हो, सांवेगिक हो, मानसिक हो, चारित्रिक हो, नहीं, या भाषाई हो, सभी छह क्षेत्र जो होते हैं उन पर ध्यान रखना है, उसका विकास करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि बच्चे को करके सीखना, जिसमें बच्चा खुद एक्टिव हो, शामिल हो, कर रहा हो, वो option सबसे बेहतर माना जाता है, जिसे आप हस्तपरक अनुभव भी कहते हैं, हस्तपरक अनुभव भी करते हैं। और बच्चे को क्या मिलना चाहिए? सम्मान, और क्या मिलना चाहिए? लगाव, और क्या होना चाहिए? प्रोत्साहन होना चाहिए।
जिज्ञासा जागृत करने वाला होना चाहिए, बाल केंद्रित तो होना ही चाहिए। उसके बाद और सारे बहुत सारे हैं, तब तक आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
सुना सुनावे।
तो ध्यान दीजिएगा, अगर आपके वर्ड में व्यवहारिक कुशलता दिया रहे तो भी सकारात्मक शब्द माना जाता है। और दृश्य श्रव्य सामग्री, दृश्य श्रव्य सामग्री, संसाधन, समृद्ध वातावरण, समृद्ध वातावरण, विभिन्न संदर्भों में, विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग, विभिन्न या विविध गतिविधियां,
लिखू ना सर जी मिटा देते।
उसके बाद तो ये सारा जो आपने देखा ये सब था आपका सकारात्मक शब्द, और जिसको देखकर आप ऑप्शन को सही पर निशान लगा दीजिएगा, गोला को भर दीजिएगा। तो मैं आशा करता हूं कि एक धमाकेदार ट्रिक जो था आपके जहन में बस गया होगा, और आप जब तक एग्जाम नहीं होता तब तक बार-बार रिवीजन करें और जाए और इसी शब्द के माध्यम से आप सफलता पाएं। तब तक टेक केयर, फिर लेकर आता हूं और लाजवाब ट्रिक्स, लेकिन इसके लिए करना पड़ेगा आपको इस चैनल को सब्सक्राइब अगर नए व्यूअर्स हो, और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो मिलते हैं फिर एक और वादे के साथ, तब तक take care, bye bye, thanks for watching, be enjoy, keep watching.